हेलो फ्रेंट आज की इस वीडियो हम जानेंगे कि आपके पास अगर मंत्रा की L1 नई वाली डिवाइस MFS11 यह वाल डिवाइस है तो इसे हम कैसे अपने Windows 7 ऑपरेटिंग सिस्टम पे इस्तमाल कर सकेंगे बिना किसी दिक्कत के आप में बहुत सारी लोगे कंप्यूटर बहु बिना किसी दिक्कत का हम समझने वाले वीडियो का इंफोरेटिव होने वाली है वीडियो को बने एक पली स्कीप किये एंड तक बने रही हैगा तो जैसा कि आप सामने देख सकते हमारे पास मैंने Windows 7 ऑपरेंट सिस्टम मैं अपने Windows 10 एंडेक्स से ले रखा दोनों सिस्टम म आपको देखने में मैंने एनिक से से करेक्ट कर रखा है तो देंके मुख्यता हम इसे पांच अलग अलग स्टेप्स में पूरा करें ताकि किसी भी स्कीप को मिस्स ना कर सको और सब चिस्स प्रोस्स करें आपकी डिवाइस सब्सेवाइस कर सके सबसे वाली बात है कि Windows 7 में ह पिडियो को हैं सब कघने करें दो किया करने के लिए के लिए किया है यह पफ कर दीया है तो ऊसे कार यहां से रन्सक्यार कर यह Muito LN वachen को फाइल यहां पर कर लेंसे से आपको अज हमें सीह आपको मंत्रा का अपकी विटिशव करल इसके ट्राइब के अज़े कहले सकेन्अ यह विंडोस पर सिर्टाउच पर तमस थे एंप फिर परसेंटेज यहां पर एक ट्रेम का फॉल्डर आजागा इतने फाइल आपको दिखते हैं त्रेक्ट और यहां से डिलीट कर लेनी जो डिलीट ना होती हो उसे स्कीप यहां जिरूर कर ले यहां तक आपका थर्ड इस्टे भी कंप्लीट हो चुका है फोर्ड इस्टे में करना है कि आपके कंप्यूटर के डेट एंड टाइम यह मैं विंडोस 7 के लिए बता रहूं आप इस प्रोसेस को जो मैं बता रहूं चाहिए आपको जो भी विंडो विंडोस 7 विंडोस 8 विंडोस 10 विंडोस 11 आप सभी पर इस सारे इस्टे में बतारों करके आपको इंस्ट्रेशन कर सकते हैं सिंपली आपको डेटन टाइम पर राइट क्लिक करना एंदर आ जाने यहां निकाद आपके सामने इस प्रकार एक छोटा सा पोप अप खुलेग उनके साथ ही साथ आपको यहां पे इंटरेवों क्लिक कर चेंग सेटन के अंदर आकर आपको अपडेट होटो चाहिग हो जाए पुछ चाहिए तभी करता है आ पह यहाँ मंतरा मंतरा सव चाहिब कर सकते जैसेमं पर चाहिए आपको MFS110 पर क्लिक करते हैं यहां पे आपको ड्राइवर के अंदर यह एक चाराइव पॉइंट 1.1.0 और RD सर्विस के अंदर 1.0.3 Windows RD करते हैं आप यहां से भी कर सकते हैं लेकिन मैं स्रेज़ करूंगा आप मेरे यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन या इस वीडियो डिस्क्रिप्शन जाए यहां पेरे अबाउट सेक्शन के अंदर आपको मंतर MFSL1 की में ड्राइवर दे रखाओ यह पांच फाइल के ड्राइवर जो आपको बहुत ज़रूरी होती है और इस पेसलिए आप जिस भ सेवन वाले है तो बाकि आपके विंडर टेन वेरा तो इसकी एक फाइल कर सकते क्या मैं आगे बताता हूं जो आप इसे क्लिक करोगे सिंपली आपको गुल ड्राइब खुल जागा यहां पर यहां पर आपको सिंपली से डाउनलोड पांच फाइल की जो फाइल है इसे सिंपली क्लिक कर अगर आपका मंत्रा फाइल यहां पर देखने को मिल जाएगा यहां पर यह तोटल पांच फाइल इसमें से दो फाइल आपके मंत्रा के ड्राइवर जो आप इसकी क्लिक कर यहां अगर अप्डेटर उस समय के तक है जब वीडियो आप देखरो मिल जाती तो इन दोनों को सबसे क्या करना में आगे बता हूं सबसे पहले आपको करना यहां पर नेट फार्म वाले के जरूरी ही जरूरी है राइट किलिक कर यहां पर आपको रन एज एसमें इसे अपने वि पर नहीं होता है को दिक्कत है नेट फार्म यहां पर आपका इस्टोल दिख जाए कभी गिलिच होने का इस्टोरी लेगा घुमता रहा सगेंड पार्ट में अब नेट फार्म तो इस्टोल हो गया अब माने पास कितने सब्सक्राइबर थे टोटल मिलाकर पांच-पांच प सब्सक्राइबर यहीं वह दो सफ्ट्रेयर जो मैं यहां पर आपको दे रखाँ वीजुल वीजी रडिस्ट करके आप यहां कर सकते तो यह क्यों जोड़ी इससे जोड़ी कि आप जब इससे प्रोसेस करोगे इससे में ऑनलाइन डाउलोड लेगा आपके नेट के थुरू अब अब यहां पर यहां पर इस्टोल करने करते हैं तो हमारा यहां पर दोनों इस्टोल हो चुका है अब क्या करना आपको देगे मंत्रा आगे सबसे पहले MFS1108D सर्विस इसे इस्टोल करने ख्याल रखें जो 1.0.2 इसे राइट क्लिक कर रहां एज एसे इस्टोल कर लेने काफी आसान सा है सिंपल इसे आप इसे नेक्ट कर इस्टोल कर लोगे कुछ पॉप आएंगे उसे आप आपको यहां पर वेट कर लेना हो जाएगा इसके आपको राइट साथ में मंत्रा MFS1108D जो आपको डिवाइस लगाने वारे प्याता इसके लिए आपकर आ जाना चाहिए काफी अच्छी बात है अगर आ गई है तो बहुत अच्छी बात है आपके PC में काम करने के लिए आले वाले डिस्प्ले जिसमें दोनों मांग नहीं थे मैंने इस्टोल कर लिया तो यह दोनों नहीं मांग रहा है अब हम इसे इस्टोल करते हैं और हमारा यह भी इस्टोल सही सही से यहां पर बिना कि दिखकर एक पॉप अगर आए Windows 7 वे आती है तो निकी वाला इस्टोल क्लिक करके आपको एक दो बार आए तो क्लिक कर देनी इस्टोलियां पर हो जाएगा इसके आपका इसका भी इस्टोल कंप्लीट हो जाए से आप फिनिस कर कर दें इसके आदा आती है आपकी मंत्रा एलवन डिवाइस को अपने Windows 7 के साथ करना वह भी में USB हब में किसी भी एक काम करेंगे मेरा करेंगे करेंगी बाताइक किसी smart करेंगे blame rain एकर करेंगी कर दिखाया लेकिन अब क्या काम करेंगा महीं थे वीडियो को लाज बताऊंगा जो सबसे आपके लिए बहुत ज़्या इंपोर्ट है कि आपका कंपूटर 100% काम करेगा ही करें जो ची में बताऊंगा आई हम देखते टेस्ट पर यह काम कर रहा है नहीं कर विंडू 7 में तो हम यहां पर CSC पे जो रिष्टन से प्रोसेस कर रह जो ऊकते हैं तो यहां पदिख सेवन भी सचाहाँ यहां राख है और यहां पर रहां हम में से खोल गई है तो इस प्रकार से प्रोसेस कर आपने विंडू 7 में इस मंत्रा नियू दिवाइस यवाईस को कर सकतें में मेरे पार मोरफो 11 अभी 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 लेवल नहीं है जिसके बारे में आपको जानकारी देशकूंग लेकिन मंत्रा आपको यूज कर सकते हैं लेकिन यहां पर बहुत सारे भाई लोग के विंडूस से काम नहीं किया होगा अपको नहीं को कर गया है ERICinent आपका नहीं किया हुआ है हागर दिसे सबसे औरफि Aram तो तो आपको सिंपलिक करना है किया मेरे टेलिग्राम चनल है यह देखकल और इस्टेकल वसीमसी है् लिंकके को क्लिक करनी है तो इस पर आपके ब्राउजर ओपेन हो जाए तक्रीवन तक्रीवन 5 जीबी के आज पास इसे आपको डाउनलोड यहां से कर लेनी विंडोस से सरी पेक वन 5.5 जीबी के आज सपास आज ख्याल रखें विंडोस 7 जो मैंको सफ्ट्रेयर इसे देना नहीं चाहिए जो एक सही तरीका नहीं है लेकिन मैं आपके लिए अपने चैनल पर रिक्स लेकर मोखले तरीके में दे रहा हूंसे matter Race this नहीं यहां पर णलोड हो जाएगा जब यह doubled uniformstyle के बाद आप इसStudy window को डालने आती है अपने कप्पूर्टर में तो नई आती है अप सप्टल है के जहां जो डालने आता हो जानके पास जाना है दूकान राफ बाद को देना हर 你 IGB रहाला और जो में प्रोसेश कस बाद करोiders my Bareош County 100 परसंस आपको आपके डिवाईस ना सरीप मोरफोavantra िर्पी आवके काम कर जाएंगे अगर पहले से विडियो आपको चलाना अपनी मंत्रा के नए L1 डिवाइस को तो किस पर चला सकते है एड इस मंत्रा एर L1 डिवाइस की वह इसू जो आपको विडियो आपके लिए एलफ और इंपर आवा थैंक्स वाचिंग दिस वीडियो